Hello and welcome friends, इस क्लास में हम जानने वाले हैं session hijacking के बारे में। session hijacking क्या होता है, कितनी तरह से होता है और किस तरह से ये काम करता है। तो इन्हीं टॉपिक्स के बारे में हम स्टेप बाय स्टेप समझने वाले हैं। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि एक सेशन क्या होता है। फ्रेंड्स, सेशन को आप समझ सकते हैं एक टाइम पीरियड के हिसाब से भी। इंटरनेट पे जो भी डेटा फ्लो होता है वो आ, मतलब कि छोटे छोटे पैकेट्स के रूप में कन्वर्ट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, मान लीजिए अगर मैंने कोई भी मैसेज भेजा है, कोई भी रिक्वेस्ट भेजी है, तो वो छोटे छोटे पैकेट्स के रूप में कन्वर्ट हो जाती है। जैसे ही ये पैकेट अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंचते हैं और पूरे मैसेज एक अरेंज होकर जो होता है आपकी रिक्वेस्ट को कंप्लीट करते हैं, ताकि सेकंड जो है डेस्टिनेशन है वो इसे समझ सके और आपको रिप्लाई दे सके। session hijacking के अंदर कोई भी जो अटैकर होता है इसी चीज़ का बेनिफिट लेता है। तो एक नेटवर्क में जितने भी पैकेट्स फ्लो हो रहे होते हैं वो अलग अलग टेक्निक्स की मदद से इन पैकेट्स को कलेक्ट कर लेता है और बाद में आपकी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को चुराने में इनका यूज़ करता है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे समझाना चाहूँगा। मान लीजिए man in the middle attack, जो कि स्निफिंग के दौरान मैंने आपको बताया था, तो man in the middle attack के दौरान ये था कि जो एक सेशन जनरेट हो रहा था, जो भी आपके डेटा पैकेट्स थे उन्हें एक स्निफर कलेक्ट कर लेता है और बाद में उनका मिसयूज़ करता है, आपके आईडी और पासवर्ड्स वगैरह को वो वहाँ से चुरा लेता है। तो ये जो पूरी प्रोसेस है that is called the session hijacking. इसे हम एक थोड़ा डायग्राम से समझ लेते हैं। session hijacking में मान लीजिए यहाँ पे आप देखेंगे कि एक विक्टिम है, उसने कोई भी इंफॉर्मेशन भेजी, तो जैसे ही वो इंफॉर्मेशन भेजेगा, इंफॉर्मेशन भेजने से सर्वर के पास उसने इंफॉर्मेशन भेजी है, उसके बाद जो अटैकर है वो ये जो सेशन यहाँ पे जनरेट हो रहा है उसे चुराने की कोशिश करेगा। तो अभी अगर ये काम करने में वो सक्सेसफुल हो जाता है तो क्या होगा, जो वेब सर्वर है वो इस तरह से रिएक्ट करेगा। मान लीजिए कि जो इन्फॉर्मेशन है वो उसने आ, मतलब अपने जो टारगेट है उसके पास ही भेजी है, तो जो वेब सर्वर है वो इन्फॉर्मेशन भेज देगा अटैकर के पास, जिसे हम प्रैक्टिकली करके देखेंगे नेक्स्ट टाइम किस तरह से ये काम होता है। फ्रेंड्स, इसे थोड़ा और समझने के लिए हमें कुकीज़ के बारे में समझना थोड़ा ज़रूरी है, क्योंकि session hijacking को कुकी स्टीलिंग के नाम से भी आप कह सकते हैं, कुकी स्टीलिंग के नाम से भी जाना जा सकता है, या कुकी हाईजैकिंग्स भी आप उसे बोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कुकीज़ क्या होता है, स्मॉल पीस ऑफ इंफॉर्मेशन होता है, जो मतलब इंटरनेट पे आप जो भी काम करते हैं, जो भी सर्फिंग कर रहे हैं, लॉगिन कर रहे हैं, आईडी पासवर्ड वगैरह कुछ भी अगर आप चला रहे हैं, तो छोटी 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 पैकेट्स के रूप में जो इन्फॉर्मेशन है वो सेव हो रही है आपके ही ब्राउज़र के अंदर, that are called cookies, उन्हें हम बोलते हैं कुकीज़। तो फ्रेंड्स, कुकीज़ को चुराने का काम करते हैं जो ज़्यादातर अटैकर्स हैं या हैकर्स हैं, और इसी की मदद से वो आपकी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन भी चुरा सकते हैं। तो कुकीज़ आपकी समझ में आ गई होंगी कि मान लीजिए कोई भी वर्क हमने नेट पे किया है, वो पूरी इन्फॉर्मेशन कुकीज़ के रूप में स्टोर्ड होती रहती है। तो इसीलिए हमें अपनी कुकीज़ जो होती हैं वो टाइम टू टाइम डिलीट भी करते रहना चाहिए, ताकि जो इन्फॉर्मेशन है ब्राउज़र में सेव ना रहे, कुकीज़ के रूप में सेव ना रहे, क्योंकि इन फ्यूचर में अगर किसी भी हैकर के हाथ ये कुकीज़ लग जाएँ तो वो आपकी परमिशन के बिना आपके आईडी को एक्सेस कर सकता है। और इसका एक बहुत बड़ी बात ये भी है कि फ्रेंड्स टू स्टेप ऑथेंटिकेशंस को भी आसानी से ब्रेक कर सकता है कोई भी पर्सन सेशन कुकीज़ की मदद से। तो जो हम प्रैक्टिकली आगे के वीडियोस में देखेंगे। फ्रेंड्स अगर आपको कुकीज़ के बारे में चेक करना है कि कुकीज़ की जो इन्फॉर्मेशन है कहाँ स्टोर्ड होती है, तो आप ये देख सकते हैं अलग अलग ड्राइव में क्रोम्स या फायरफॉक्स की अलग अलग लोकेशंस पे ये जो कुकीज़ हैं आपकी स्टोर्ड होती हैं। यहाँ से आप इन्हें डिलीट कर सकते हैं ताकि कोई इनका बेनिफिट ना ले सके। साइड जैकिंग एक अनदर मैटर है session hijacking का। साइड जैकिंग में आप देख सकते हैं कि मोस्टली पब्लिक जो वायरलेस नेटवर्क होता है वहाँ पे इसे ज़्यादातर लोग अप्लाई करते हैं। इसके अंदर भी सेम ही प्रोसेस होती है। साइड जैकिंग के अंदर एक जो अटैकर होता है वो आपका सेशन है, कुकीज़ है, इस तरह की चीज़ों को चुराने की कोशिश करता है। तो फ्रेंड्स साइड जैकिंग के बारे में भी हम प्रैक्टिकली ही समझेंगे। बट ये जो टर्म है इसका मतलब आपकी समझ में आ गया होगा, एक पब्लिक नेटवर्क है जहाँ पे कोई भी अटैकर आपकी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को चुराने की कोशिश करता है, उसके लिए अलग अलग टूल्स का वो इस्तेमाल करता है। अगर किसी भी तरह एक पर्टिकुलर सेशन या कुकी चुराने में वो सक्सेसफुल हो जाता है तो फिर आपकी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन उसके हाथ लग जाती है। तो फ्रेंड्स होप सो ये आपकी समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट टाइम प्रैक्टिकली हम ये समझेंगे कि किस तरह से ये चीज़ें काम करती हैं। Thank you and good bye.